हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने Vivo X90 Android MWILE PHONE में आप जो है वेक स्क्रीन फोर नोटिफिकिसन सेटिंग को अपना disabled कैसे कर सकते हैं यह निकि आफ कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह वेक स्क्रीन फोर नोटिफिकिसन होने के बाद ही setting कैसे काम करती है आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ तो चलिए आप यह वीडियो को हमें start कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में setting page open करना है setting page को open कर लिजिए setting page में आपको नीचे option मिलेकर notification कर, notification पर अब notification के इस page में आपको नीचे आना है या पर आपको यह option मिल जाएगा way screen for notification ठीक है इस option की ठीक सामने आपको बटन दे रखाना है इस बटन को आपको टैप करना है तो यह बटन आपका जो है black color में इस तरीके से off हो जाएगा ठीक है यानि कि आपकी यह जो setting है na disable हो जाएगी मतलब notification आने पर आपके phone की screen on नहीं होगी ठीक है तो इस setting जो है na disable करने के बाद इस तरीके से काम करती है setting आपके mobile phone में ठीक है अब मैं आपको जो हैने यह भी बतायता हूं कि कैसे आप इस wake screen for notification setting को आप अपने mobile phone में shortcut तरीके से कैसे ढूंड सकते है इसके लिए आपको करना क्या होगा आपको यह mobile phone का setting page ना फिर से open करना है अपने mobile phone में ठीक है setting पीज में आपको सबसे ओपर यह option मिलेगा search icon इसे आपको select करना है और यहाँ पर आपको search bar में type करना है setting का name wake screen phone notification ठीक है जो setting का name है वो आपको यहाँ पर type कर देना है पूरा तो आपको नीची की side यह option यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब यह आप search bar में setting का name आप type करेंगे तो यहाँ पर आपको spelling mistake नहीं करनी है अगर आप यहाँ पर spelling mistake करेंगे तो आपको नीची की side option दिखाई नहीं देगा इस बात का आपको ध्यान रखना है ठीक है तो चलिए वीडियो क तरीका भी बता दिया है इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में